Hi everyone, welcome back to my channel. Well, अभी सुबह के 12 बज चुके हैं एंड अभी मैं जा रही हूँ जेल में। I mean jail में मतलब अभी आज मैं जा रही हूँ Alipore jail में, जो अभी म्यूजियम बन गया है। तो ये हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है क्योंकि ये Alipore jail जो है बहुत ही फेमस है। यहाँ पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस से लेके बहुत सारे freedom फाइटर है जिन्होंने यहाँ पर अब उनको कैद किया गया था, वो लोग यहाँ पर रह चुके हैं। बहुत सारे हिस्ट्री क्रिएट हो चुके हैं जो हमने तो कभी नहीं देखा है, मतलब मैंने तो नहीं देखा है एंड आपने भी अगर नहीं देखा है ना, आप जानना चाहते हो ये हिस्ट्री, एंड मैं बोलूँगी तो आज के वीडियो जो है ना वो स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो मेरे लिए भी ये फर्स्ट टाइम है Alipore Jail Museum घूमने जाना। तो आप भी अगर चाहते हो मेरे साथ घूमने जाना तो ये वीडियो पर ज़रूर बने रहिए। मैं सारे डिटेल्स कोशिश करूँगी आप लोगों को देने की। जितने भी मैप है या रूट लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, सो टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सो लेट्स गो। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को LIKE,SHARE एंड SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा प्लीज़। तो अभी kolkata में तो ये Alipore Museum एक फेमस tourist spot बन गया है। एक बार ज़रूर विज़िट कीजिए आप यहाँ पर। एंड जाना भी बहुत इजी है, आप किसी भी हाजरा जाने वाली बस पकड़ लीजिए या फिर मेट्रो से आप जतिन दास पार्क मेट्रो स्टेशन में उतर सकते हो। सारी डिटेल्स मैं दे दूँगी आपको। तो ये है Alipore Museum जो बाहर से कुछ इस तरीके का दिखता है। एंड यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ पूरा वाइड व्यू, बहुत ही बड़ा वाला एक जेल है जो अभी म्यूज़ियम बन गया है। तो विजिटिंग आवर्स है ट्यूसडे टू संडे ग्यारह बजे से पाँच बजे तक। आ, उसके लिए आपको थर्टी रुपीज़ का टिकट काटना पड़ेगा पूरा म्यूज़ियम अगर घूमना चाहते हो। एंड एक light and sound शो भी होता है, प्लीज़ उसे मिस मत कीजिएगा। वो दो शिफ्ट में होता है, आ, शाम को छः बजे से एक होता है, सात बजे से एक होता है। उसके लिए आपको अलग से हंड्रेड रुपीज़ का टिकट काटना पड़ेगा। तो सबसे पहले एंट्री करते हम लोगों ने टिकट काट लिया था। फ़िलहाल तो मैंने सिर्फ यहाँ पर म्यूज़ियम के लिए जो टिकट है वो काटा है। light and sound में किसी और दिन आके आपको दिखाऊंगी, उसका भी अलग वीडियो में ज़रूर अपलोड करूँगी, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो अंदर का जो व्यू है कुछ इस तरीके का दिखता है। एंड then उसके बाद ही फर्स्ट आता है एक शोरूम जहाँ पर हैंडमेड चीज़ें यहाँ पर है, कपड़ा, फिर शो पीसेस, आप चाहो तो इसको ख़रीद सकते हो। बहुत ही खूबसूरत चीज़ें लगी मुझे यहाँ पर। देन उसके बाद आती है बारी सारा जेल घूम के देखने का। ये है जेल का प्रिंटिंग हाउस जो अभी बंद है लेकिन एज अ दिखाने के लिए रखा गया है। यहाँ पर गाइड करने के लिए आपको मैप दिया गया है पूरा जेल में कहाँ पर क्या है। सबसे पहले मैं गई फांसी का मंच देखने के लिए। ये है पोस्टमार्टम रूम जहाँ पर डॉक्टर जांच करते थे फांसी देने के बाद कैदियों की। एंड ये है फांसी का मंच। ये देख के ना मतलब कुछ अलग से ही फील हो रहा था। यहाँ पर का जो एम्बियंस था, जो साउंड हो रहे थे, आप देखो इसे, मतलब इतने मोटे मोटे रस्सियों से फांसी दिया जाता था एंड फांसी देने के बाद नीचे से यहाँ से बॉडी को निकाला जाता था। एंड ये वाला है पोस्टमार्टम रूम जो अभी आपने देखा। एंड उसके बाद यहाँ पर है लिस्ट जितने भी शहीदों की फांसी हुई थी। एंड ये एकदम फांसी के सामने ये वाला रूम बना हुआ है जहाँ पर कैदियों को रखा जाता था। एंड नीचे सारे डिटेल्स दिया गया है, क्या क्या स्टोरी है, कैसे कैसे कौन कौन रहे हैं, उनका क्या स्टोरी है, सब कुछ। ये रूम बनाने का एक ही मकसद था ताकि जितने भी कैदी, जितने भी शहीद तब लड़ रहे थे वो फांसी देख के डर जाए एंड फाइट करना बंद कर दे, लेकिन हमारे ब्रेव फाइटर्स कभी भी नहीं डरे। उसके बाद हम गए डिटेंशन सेल में। ये सेल देख के पता चलेगा आपको कि कितनी तकलीफ़ में रखा जाता था उन लोगों को। फांसी देने के पहले ये वाले सेल में रखा जाता था जहाँ पर सिर्फ एक सीमेंट से बना हुआ बिस्तर है एंड सुसु पॉटी सब एक ही जगह पर होता था। एंड एक छोटा सा खिड़की है जहाँ से रात के टाइम पे लाइट भी नहीं आती थी I guess. अभी तो म्यूज़ियम बनाया गया है इसलिए कलर वलर किया गया है, लाइट लगाया गया है। एंड ये है डॉक्टर विधान चंद्र राय का सेल, यहाँ पर उनका एक स्टैचू बना हुआ है।
अभी मैं जहाँ पर खड़ी हूँ ये जेल के अंदर ही है। वेल, अभी तो फ़ोटो खींचने के लिए हम खड़े हुए हैं, वो फीलिंग नहीं आ रही है, लेकिन यहाँ पर जो म्यूज़िक एंड जो एटमॉस्फेयर है वो देख के ना आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये जो फांसी देने वाली जो वो कटघरे वाला जगह है एंड ये जो जेल के सेल्स हैं, कैसे कितनी तकलीफ़ में उन लोगों को रखा जाता था एंड मतलब क्या होता है जेल की लाइफ वो देखोगे ना तो आप सच्ची में बिलीव नहीं कर पाओगे। एंड ये पूरा एम्बियंस ही बिल्कुल वैसा है, आप वो फील कर पाओगे। सो, एक बार ज़रूर आप विज़िट कीजिए इस, इस प्लेस को, वरना मतलब मैं बोल के आपको एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ कि मुझे कैसा लग रहा है अभी।
इसके बाद हम लोग गए डॉक्टर विधान चंद्र रॉय जी की सेल में। पेशे में एक डॉक्टर होने के नाते वो जब जेल में कैद हुए थे तब जितने भी कैदी थे सबको वो दिन रात फ्री में चेकअप करते थे एंड उनको मोटिवेट करते थे देश के लिए लड़ने के लिए। इसके बाद यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं एक मूर्ति, ये एक फॉरेनर लेडी की है जो हमारे Indian freedom fighters को हेल्प करती थी तब। एंड एज अ पनिशमेंट उनको मिला था कि जितने भी पंछी है ना उनसे खिलाया गया था इनके शरीर को जीते जी। सोचो आप कितना डरावना था वो पनिशमेंट। सो इसके बाद हम लोग गए नेताजी की सेल में। नेताजी की सेल के बाहर जो आप देख सकते हो इतने बड़े बड़े चेन से बांधा हुआ है एंड एक प्रोजेक्टर चल रहा था। इसी सेल में रहे थे नेताजी, जहाँ पर ऐसे मूव कर रहा था, ऐसा लग रहा है कि वो जीते जी वहाँ पर खड़े हुए हैं। एंड यहाँ पर एक स्टैचू है एंड बाकी सारे जितने भी स्टोरीज तो है ही। इसके बाद हम लोग गए नेहरू सेल में। जवाहरलाल नेहरू जी यहाँ पर रहते थे एंड uh, ये जो है ये इंदिरा गांधी जी है। जब वो अपने फादर से मिलने आते थे जेल में तो घंटों यहाँ पर बैठे रहते थे, थे कब उनको अपने पापा को देख पाएंगे। तो ये हमारे पहले देश की प्रधानमंत्री डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू जी की सेल है जो यहाँ पर वो रहे थे। और ये है छोटे से राजीव गांधी पंडित जवाहरलाल नेहरू की गोद में बैठे हुए हैं। इसके बाद हम लोग गए एक ओल्ड गोडाउन में जहाँ पर कैदियों के पुरानी चीज़ें रखा जाता था, जो अभी एक लाइब्रेरी एंड सेमिनार हॉल बन गया है।
बहुत बड़ा हॉल है, यहाँ पर बहुत सारे बुक्स है, फिर पोस्ट कार्ड्स है। यहाँ पर अपने कोई भी नोट लिखना हो तो वो आप देख सकते हो। स्टूडेंट्स के बहुत सारे ड्राइंग भी है जो मुझे काफ़ी पसंद आया ये वाला पोर्शन। ये है जेल की वॉच टावर। इसके ऊपर से पूरी जेल की व्यू मिलता है। इसको ऐसे ही बना गया है ताकि पूरा जेल आप देख पाओ एंड कभी भी कोई प्रॉब्लम होता था तो अलर्ट कर दिया जाता था कि ये यहाँ पर ये हो रहा है। ऊपर से आप देख सकते हो कि पूरा जेल कैसे दिखता है, पूरी मतलब ऊपर वाला व्यू यही है। अभी तो फ़िलहाल यहाँ पर एक टीवी लगाया हुआ है, जितने भी स्टोरीज़ है वो आप देख सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे लोग बैठ के वो एंजॉय भी कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग गए हिस्टोरिक प्रिजन वार्ड में। वैसे तो पूरे जेल को रिनोवेट किया गया है, लेकिन ये वाला पोर्शन रिनोवेट नहीं किया गया है ताकि ब्रिटिश ज़माने में कैसा दिखता था एक्चुअल में जेल के सलाखें वो दिखाने के लिए ये इस वाले पोर्शन को बिना रिनोवेट किए ही रखा गया है। और यहाँ पर है कॉइन्स, जितने भी कॉइन्स बनाया गया था तब से लेके अभी तक सारे कॉइन्स को ऐसे बड़े-बड़े बना के रखा गया था, जो देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा था। फिर हम लोग गए इस वाले बिल्डिंग में, यहाँ पर मातंगिनी हाजरा जो हमारे देश के लिए लड़े थे, इसका स्टोरी तो आप लोग को पता ही होगा, गांधी बूढ़ी बोला जाता था उनको। एंड इस वाले बिल्डिंग में जाते हम लोग को और भी बहुत सारे स्टोरीज़ मिले, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत बड़ा एक पिस्तौल रखा हुआ है जो दिनेश गुप्तो थे उन्होंने मारा था इस पिस्तौल से। फिर ऊपर चढ़ के हमें दिखाई दिया बहुत सारे रूम, जहाँ पर सबसे पहले दिखाई दिया श्री औरबिंदो घोष को ट्रिब्यूट किया हुआ एक रूम। हम सभी को पता है कि श्री औरबिंदो जो थे वो पहले freedom fighter थे, उसके बाद वो ऋषि औरबिंदो बन गए एंड पौंडीचेरी में जाके रहने लगे। बाकी की स्टोरी जो है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा एंड सारे डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद एक एक रूम, जैसे कि ये पहला वाला रूम है बंगाल फ्रीडम मूवमेंट का फर्स्ट पार्ट। जितने भी तब के ज़माने में ये फर्स्ट पार्ट में वॉर हुआ था, सारे डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। हिस्ट्री के स्टूडेंट हो आप तो आपको पता होगा ये सिद्धू कानू जो सांताल वॉर हुआ था उसके ऊपर है। ये है सतीदाह प्रथा जो राजा राममोहन राय ने किया था। एंड उसके बाद हम लोग गए कि tribute to freedom fighters of जो वुमेन थे। ये वाला पोर्शन मुझे इतना पसंद आया कि मैं क्या बोलूँ, जितने भी वुमेन freedom fighters थे सारे के सारे यहाँ पर मौजूद थे। मतलब कितने सारे वुमेन freedom fighters के नाम भी हम लोग को नहीं पता, यूजुअली तो मेन के पता होते, लेकिन जितने भी वुमेन हैं सबके डिटेल्स यहाँ पर पिक्चर्स के साथ दिए गए हैं। ट्रस्ट मी, ये वाला पोर्शन देख के ना खुद के ऊपर भी बहुत ज़्यादा गर्व होने लगा था।
देन इसके बाद ही इस वाले रूम में था बंगाल फ्रीडम मूवमेंट का सेकेंड पार्ट, जहाँ पर Alipore बोमा जो केस हुआ था, आ, फिर बुड़ी बालम का युद्ध जहाँ पर विनय बादल दिनेश का जो स्टोरी था, वो सारे डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको। इसके बाद हम लोग गए बिहाइंड द बार्स बोल के एक पोर्शन था वहाँ पर, जो मुझे बहुत पसंद आए। यहाँ पर जितने भी India में जेल्स है उनके डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है, like Presidency jail, Alipore central jail, Andaman की सेलुलर जेल, फिर Buxa detention camp, Dhaka jail, सबके डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इतने सारे जेल से वो हम लोगों को तो पता भी नहीं था, पर यहाँ जाके बहुत सारे नॉलेज गैदर किए हम लोगों ने। एंड उसके बाद बंगाल फ्रीडम मूवमेंट के थर्ड पार्ट यानी कि लास्ट पार्ट में हम लोग पहुँचे, जब से थोड़ा थोड़ा करके हम लोगों को आशा की किरण दिखाई दिया कि अभी तो कुछ अच्छा होने वाला है। एंड फिर उसके बाद तो हम लोगों को फ्रीडम मिला ही था। ये स्टोरी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद रूम नंबर 101, जहाँ पर सारे रूम में ऐसे नंबरिंग किया गया था जैसे जेल में होता है। ये रूम जो है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी को ट्रिब्यूट किया गया है, लेकिन सिर्फ उन्हीं के बारे में नहीं था। यहाँ पर स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण देव, श्री औरबिंदो सबके बारे में यहाँ पर डिटेल्स दिया गया था। इतना घूम फिर के अगर आपको भूख लग जाते हैं तो आप एकांते इंडिपेंडेंस किचन जो जेल के अंदर ही है वहाँ पर जाके आप खाना खा सकते हो। जो ये किचन बनाया गया है ये पूरा जेल के थीम के बेस्ड के ऊपर है। एंड सबसे अच्छा लगा मुझे यहाँ पर जो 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 लोग सर्व कर रहे थे, वेटर थे, उनके कॉस्ट्यूम भी बिल्कुल जेल के कैदियों की तरह, एकदम कोई नेताजी की तरह, कोई वाइट वाइट करके ड्रेस कर पहन के ऐसे बैठे हुए थे। पर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था फूड। और यहाँ पर होता है लाइट एंड साउंड शो जो शाम को होता है, इसको मिस मत कीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत वाला एक लाइट एंड शो होता है। पूरे जितना भी स्टोरी मैंने आपको बताया एक घंटे के अंदर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, वो भी बहुत सारे इफेक्ट्स के साथ। देन हम गए एग्जीबिशन हॉल में। ये वाला पोर्शन आप मिस मत कीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ पढ़ना नहीं है, आप यहाँ पर जो एक्सप्लोर करोगे वो बहुत इंटरेस्टिंग वे में करोगे, स्टूडेंट्स को बहुत ही पसंद आएगा। लाइक यहाँ पर बहुत सारे एक्टिविटी है, फन गेम्स हैं, ऑडियो विजुअल बहुत सारे इफेक्ट दिया गया है ताकि आपको देखने में भी पसंद आएगा एंड जानने में भी बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा।
अगर अंदर की रेस्टोरेंट में किचन में आपको खाना नहीं है तो बाहर भी बहुत सारे फूड स्टॉल है, यहाँ पर रीज़नेबल प्राइस में आप चाय कॉफ़ी नाश्ता कर सकते हो। इसके बाद हम लोग गए वीविंग रूम यानी कि तांत कॉल में, यानी कि यहाँ पर कपड़ा बुना जाता था हाथों से। Alipore सेंट्रल जेल में जितने भी कैदियों को कठोर सज़ा मिलती थी उनको बहुत ज़्यादा मेहनत करवाया जाता था, बहुत सारा काम करवाया जाता था। एंड जो ब्रिटिश ज़माने की बात मैं करूँ वहाँ पर तब भी बहुत ज़्यादा मेहनत करवाया जाता था उन लोगों से। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये है चौरका जिससे सूता बुना जाता था एंड उसी सूते से कपड़ा बनाया जाता था। ये गांधी जी भी बुनते थे चौरका, क्योंकि वो अपनी देश के बनाया हुआ कपड़ा ही यूज़ करते थे, पहनते थे। बाकी अदर्स ब्रिटिश के बनाया हुआ कपड़ा उन्होंने त्याग किया था। ये वाला स्टोरी तो आप लोगों को पता ही होगा। एंड यहाँ पर हम लोग को देखने को मिला जो भी मशीन्स यूज़ होते थे, हैंडमेड मशीन्स कपड़ा बुनने के लिए, वो सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पर देखने को मिला।
सो, एक बजे हम लोग निकले थे, अभी चार बज चुके हैं, बहुत मतलब शाम होने को है अभी, तो अभी हम लोग घर जा रहे हैं। लाइट एंड साउंड शो था जो छः बजे से है, लेकिन दो घंटे हम लोग रुक नहीं पाएंगे, तो नेक्स्ट टाइम कभी आएंगे तो लाइट एंड शो ज़रूर देखेंगे। सो यार यहीं पर ख़त्म करते हैं आज का दिन। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है, एंड पसंद आ गया है तो LIKE,SHARE एंड SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अलग से लेके। Till then bye bye, take care, love you all.